गूगल प्ले स्टोर पे जाके MP Pariksha का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ पर दोस्तों आप शिक्षक भर्ती वर्ग एक, वर्ग दो हुआ, आरपीएफ एसआई हुआ और कांस्टेबल हुआ, उन सभी की निःशुल्क तैयारी कर सकते हैं। और फिर दोस्तों आपको यदि ऐप अच्छा लगे तो आप टेस्ट सीरीज भी खरीद सकते हैं वर्ग एक, वर्ग दो की, जो कि पचास परसेंट छूट पे मिलेगी। आपको कूपन कोड डालना है S T U L A B H fifty. तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी ऐप की, आप वहाँ जा वहाँ से जाके इंस्टॉल कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ शिक्षक भर्ती वर्ग दो का डेली डोज मिलता है, जिसमें डेली आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज मिलेगी, आप वो भी देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इसी के साथ साथ दोस्तों आप Unacademy का learning app Google Play Store से डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पर दोस्तों आप प्रमोद राणा सर्च करके हमारे साथ जोड़ भी सकते हैं। तो दोस्तों जैसे आप सर्च करेंगे ये वाली प्रोफाइल खुल जाएगी और जल्दी से दोस्तों फॉलो के बटन पर क्लिक कर लीजिए तो आप मैसेज भी कर पाएंगे यदि आपको कोई क्वेरी है। दोस्तों वहाँ पर भी आपको सारे कोर्सेज मिल जाएंगे और सभी की पीडीएफ फाइल भी बिल्कुल फ्री में प्राप्त हो जाएगी। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ जाके जुड़ सकते हैं और डेमो के माध्यम से देख सकते हैं किस तरह पढ़ाया जा रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं बैंक नोट प्रेस यानी बैंक नोट मुद्रणालय देवास में ये वैकेंसी निकली है। पब्लिश्ड कब हुई थी दोस्तों? तेरह अक्टूबर दो हज़ार अठारह को हुई थी और लास्ट डेट क्या है? नौ नवंबर दो हज़ार अठारह है। तो दोस्तों अप्लाई करने है तो आपको क्लिक here to apply पे क्लिक करना है और व्यू डिटेल्स यानी इसके बारे में डिटेल्स और सारी जानकारी मांग जाननी है तो व्यू डिटेल्स पे आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों मैं आपको व्यू डिटेल्स पे क्लिक करके बता देता हूँ। आप देख सकते हैं जनरल और ओबीसी के लिए चार सौ रुपीज़ है और सबके लिए जीरो रुपीज़ फीस है। इसी के साथ साथ एग्जाम डेट नवंबर दिसंबर में बताया गया, एडमिट कार्ड भी उसी टाइम अवेलेबल हो जाएंगे। अब देखिए दोस्तों वैकेंसी डिटेल टोटल छियासी पोस्ट है, जिसमें एज लिमिट ये आपको नौ ग्यारह दो हज़ार अठारह के अनुसार हो गई। जिसमें देखिए दोस्तों पोस्ट नेम सेफ्टी ऑफिसर के लिए निकली है, वेलफेयर ऑफिसर के लिए, और एज लिमिट आपको बता रखी है मैक्सिमम कितनी है, ये तीस ईयर्स बता रखी है। एलिजिबिलिटी आप देख सकते हैं बैचलर डिग्री इन इंजीनियरिंग या फिर टेक्नोलॉजी, फिजिक्स या फिर केमिस्ट्री एंड एक्सपीरियंस भी आपको चाहिए। तो इसी अनुसार आप दोस्तों सभी के लिए देख सकते हैं। सुपरवाइजर के लिए वीडियो को पॉज करके यहाँ तक देख सकते हैं, उसके बाद मैं वीडियो को और आगे बता देता हूँ। इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं diploma in civil engineering with first class marks के साथ मांगी गई है सुपरवाइजर के लिए, जूनियर ऑफिसर असिस्टेंट के लिए, और इन सभी के लिए दोस्तों आप अच्छे से देख सकते हैं कि क्या-क्या मांगा गया है। अब दोस्तों एडवर्टीजमेंट में भी देख लेते हैं, ये भी आप अच्छे से देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इनके लिए पे स्केल भी बहुत ही अच्छी आपको सैलरी भी दे रहे हैं, यानी मिनिमम twenty nine thousand, twenty nine thousand, यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड आप स्वयं देख सकते हैं। यहाँ थोड़ी कम है जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की, फिर भी देखिए दोस्तों आपके लिए यदि आप इसमें एलिजिबल हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और दोस्तों आप ये देखिए इस, इस अनुसार अब मैं आपको आगे बता देता हूँ। अब दोस्तों जानकारी जहाँ जहाँ देख लेते हैं जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जानकारी। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इनमें सिलेबस की। सिलेबस की दोस्तों बात करें तो सिलेबस में आप ये देख लीजिए, मैं आपको बता देता हूँ जल्दी से। सिलेबस में दोस्तों यहाँ पर आ जाइए, फॉर the post code यानी पोस्ट कोड वन से एट के लिए क्या सिलेबस है ये देख लीजिए, जिसमें प्रोफेशनल नॉलेज पूछेंगे, जनरल अवेयरनेस के बारे में, English language, logical reasoning, quantitative aptitude, इनके बारे में पूछेंगे। क्वेश्चन देख लीजिए चालीस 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 और चालीस, यानी टोटल दो सौ क्वेश्चन आएंगे और टोटल दो सौ चालीस मार्क्स का होगा, जिसमें दोस्तों जो प्रोफेशनल नॉलेज होगी वो चालीस क्वेश्चन होंगे अस्सी नंबर के। आपको समय मिलेगा एक सौ बीस मिनट्स। ये आप देख सकते हैं दो सौ क्वेश्चन के लिए आपको एक सौ बीस मिनट्स मिलेंगे।
उसके बाद दोस्तों for the post code nine, post code nine के लिए ये आपको बता रखा है सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। Junior officer assistant consist of typing test on computer and online test, यानी टाइपिंग टेस्ट होगा कंप्यूटर पे और ऑनलाइन टेस्ट होगा। On the basis of qualifying in typing test candidates will be short listed for the online test, यानी जो दोस्तों आपका टाइपिंग टेस्ट होगा कंप्यूटर पे, फिर उसके बाद शॉर्ट लिस्टेड किए जाएंगे ऑनलाइन टेस्ट के लिए, तो वो आप इस अनुसार भर सकते हैं। और जो टाइपिंग स्किल टेस्ट होगा वो ओनली दस मिनट का होगा। अब दोस्तों पोस्ट कोड जो नौ से ग्यारह तक है उनके लिए ये सिलेबस बता रखा है, general awareness, English language, logical reasoning, quantitative quantitative aptitude हो जाएगा। ये इस अनुसार दोस्तों एक सौ साठ क्वेश्चन, एक सौ साठ नंबर के और वन आवर यानी वन सिक्सटी मिनट्स का आपको टाइम मिल रहा है और मिनिमम भी बता रखा है आपको इतने नंबर चाहिए। और यही दोस्तों इंपॉर्टेंट जानकारी थी। और इसमें दोस्तों निगेटिव मार्किंग बिल्कुल भी नहीं है, ये आप देख सकते हैं, there is no negative marking. The typing test या online examination will be conducted at the following centres, यानी यहाँ आपका इंदौर, भोपाल, उज्जैन, जबलपुर और ग्वालियर में आपका सेंटर होगा यदि आप इसका फॉर्म भरना चाहते हैं। और ये बता रखा है download of call letter, call letter आप डाउनलोड कर सकते हैं और अप्लाई किस तरह करना है ये भी बता रखा है। अच्छा दोस्तों आप यूट्यूब पर स्टडी अब हमारा चैनल सर्च करके होम वीडियोस प्लेलिस्ट ऑप्शन पर जाके प्रत्येक टॉपिक से रिलेटेड सीरीज दे सकते हैं, जिसमें आपको डेली करंट अफेयर मिलेगा, child development and pedagogy, Nobel prize, यानी आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सभी की सीरीज मिल जाएगी, जिसमें एमपी का सामान्य ज्ञान, जितने भी जो प्रीवियस एग्जाम हुए हैं उनके सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट एमपी जी के क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। इसी के साथ साथ आप अनअकैडमी पे भी जाके हमारे साथ जुड़ सकते हैं, वहाँ MP current affair, monthly current affair आपको मिल जाएगा। तो आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।